तो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप सब लोग काफी अच्छे होंगे आप सब का स्वाहत है हमारे चैनल सुमित श्टॉक मैजिक में तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 6 दिसंबर यानि कि कल के दिन के निफ्टी और बैंक निफ्टी के क्या important levels होने वाले हैं तो सबसे पहले तो आप लोगोंने एक चीज नोटिस करियोगी फ्राइडे के दिन profit booking आई और market उपर से गिर गया और आपको याद होगा मैंने रिलाइंस का एक important support दिया था और resistance भी दिया था बोला था पच्छे सो से अगर रिलाइंस नीचे dip मारता है तो market हमारा crash होगा औ अब बात करते हैं range की मैंने आप लोगों के लिए कुछ range तयार करिये हैं आप लोग इनको लिक्कर भी चल सकते हैं या इनका screenshot में ले सकते हैं अभी सबसे पहले आप लोग एक चीज जान लीजे जो अभी market की अब range बन चुकी है वो बन चुकी हमारी 16,900 से लेकर 17,500 यह होन करता हूं अभी जो इसका important support था पहले इसका 17,000, 16,850 के असपास था देन उसका 17,000 हुआ अब उसका जो आ गया है उपर की तरफ वो आ गया 17,000, 80 से लेकर 17,110 के बीच की यह range जैस की important support अगर market इसको तोड़ता है मेरे recording फिर नीचे का एक fall आ जाएगा जो आप predict भी नहीं कर support होने वाला है एक वार बेभी turning point हो सकता है कि 17,000 से reverse हो जाए तो अभी जल्दबाजी मत करना है इसके नीचे ज्यादा short करने का बट हाँ 40,50 point के लिए आप लोग put buy कर सकते हो 17,100 के नीचे है तीसरा यह एक range है 10 minute के अंदर अभी निफ्टी को आप लोग एक शी जान भाई मुझे ऊपर जाना है या नीचे मेभी ऐसे केस में कभी कभी क्या होता 17,210 है माल लीजे 17,280 यह 300 को टच करकर market एक दम से crash हो जाए मतलब कि यह 17,300 यह decide करेगा level कि अब market को ऊपर जाना है यह नीचे जाना है अगर उपर जाना होगा तो 300 को cross कर देगा खासे levels के साथ ब्रेक कर देगा resistance को अब उसके बाद नीचे आना है तो आप अपना आप देखकर समझ जाओ जब नीचे आने लगेगा तो यह make and break level होने वाला है 17,300 का याद रखना आप लोग अब कुछ लोग market crash की बात कर रहे थे कि भाई वेव आ रहे है कोरोना की दोवारा से अच्छा predict नहीं कर पाया यह market को पता होती है वो उसके according ही चलने लगता है अब आप लोग जान लीजे market 18,600 के आसपास से reverse हुई आप लोगों को सब को लगा यहां से reverse हो कर फिर से 20,000 चूदेगी ऐसा नहीं हुआ market ने हम सब लोगों से पहले predict कर लिया ताकि इसकी जो वायरस की तीसरी आने वाली है लहरी है जो भी है वो बहुत धेंकर आने वाली है यह जो भी और तो अब जो इसका important support बनेगा अब यह news अगर जादा होती है बही चला के मतलब की जादा cases बढ़ते हैं और lockdown लगता है तब market 16,500 का बहुत तेजी के साथ टच करेगा उसके वाद कहां तक जाएगा वो आपको weekly update में मैं बता करेश का आपको level मैंने दे दिया कि support बनेगा 16,500 का अब reliance के अंदर आईए आप लोग क्योंकि यह निफ्टी को काफी हद तक चलाता है तो अभी फिर से आकर reliance अपने support पर आकर खड़ा हुआ है मैंने तब भी बोला था 25 को break नहीं करेगा वहां से market गिर जाएगा तो levels note कर दीजे आप लोग 24 को अगर reliance नीचे की तरह break कर दे समझ जाना निफ्टी 50 पॉइंट के लिए यहां से रिवर्स करता है तो 24 को क्रॉस कर पाएगा नहीं आप लोग देखना अब बात करें market की conditions की तो अभी small थोड़ा सा weak है market क्योंकि अब लहर की news जादा चल रही है अब बैंक निफ्टी के important जानने से पहले आप सब लोगों के लिए एक important information है अगर जितने भी नई लोग आए और जिन्नोंने भी अभी तक हमारा free telegram channel join नी करा तो मैं आप सब को इत चैनल के अंदर कुछ short short call provide करते हैं जो आपको एक से तीन दिन के अंदर 5-10-15% का बढ़िया रिटन देके जाएंगे open challenge के साथ जाओ free channel है 49,000 से जादा लोग इसको join कर चुके है इसकी link मैंने description box में डाल दिये या फिर आप लोग comment section में जाना पिन भी मैंने कर दिया है आप आप लोग वहां से click करके भी इसको join कर सकते हैं अब nifty bank का आप उपर के levels को भूल जाईए यह वाला यह बहुत ही हाँ तगड़ा huddle काम करने वाला bank nifty के लिए आप देख सकते हैं यह range बननी है 35,000 से लेकर 36,700,800 के बीच की market की यह वाली bank nifty की क्योंकि इसका पुराना भी देखो एक, दो, तीर, चौथी वार में जाकर break कर रहा था तो अब यह range इसके लिए काफी struggle वाली हो सकती है नifty bank के लिए अब BNF को तेजी आप लोग तभी समझना जम market 37,600 को break कर देगा यह वाली level को इसके बाद ही आप लोग समझ सकते हो market उपर जाएगा 40,000 के लिए 500,000 पर के लिए बट अभी यह level थोड़ा से important होने वाला है हमारा अगला level 36,800 यह break करना बहुत जरूरी है फिर उपर की point बन जाएगी 400 की उपर की fast movement बट market week है अभी आपको कुछ नहीं करके चलना है market में एक hyper आपको sell करना है समझो बात को hyper आपको put buy कर लेने है अगर आपको market फिर से again उपर जाता हुआ देखें 300-400 point तब आपको उपर पर फिर से buy कर लेना है उसी में आपको फायदा है और नीचे अगर आपको मिलता है यहां पर 35,800 के आसपास एक strong support है bank nifty का तब आप C buy करना इस से बीच में अगर market trade करता है तो कुछ भी मत करना bank nifty के लिए आप ल वीडियो पसंद आती वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहली बार आयो सब्सक्राइब करके जरूर जाना थेंक्यू जैहिंद